हेलो एच्टुडेंट टूडे मैं डिसकस करूँगा क्योंकि मां इंगलिस में बोलता था कुछ लोग के इंगलिस मेरी समझ में नहीं आती थी ताइड में हिंदी में आपको सम्भा रहा हूं कुछ आप मेरी रिशर्च क्या है आप उसको टॉकिंग इंगलिस तु इंगलिस अगर ऐसा क्विस्ट्न अगरें आपके सामने कहीं भी घर दिकि जाये अगर आप सी यह पूछले के वानपक ऊंपर ए प्लस उमेगा वनneपन फान सीफच़् सोमेगा 1 अपन फान की वेलू बताओ तक अप लोग कुछ मत करना जो आनो सब्लस ने रिसर्च में आपको श्रिखाऊंगा मेरे प्यारे स्टुडेंट अगर आपसे से कहीं भी पुछले कुछ मत करना बस टू लिखना ओमेगा होली स्क्वाइर लिख देना ठीक है ओमेगा होली स्क्वाइर वन अपान सी प्लस ओमेगा होली स्क्वाइर वन अपान डी प्लस ओमेगा होली स्क्वाइर मेरे प्यारे स्टुडेंट ये रिसर्च वाले ही बता सकते कि छोटी मोटी मैंद वाले कोसर नहीं बता सकते इसका आया लेकिन यहां पर क्या होज़ेगा अल्ली वन टू ओमेगा ही आएगा ठीक स्क्वाइर फॉर्म में कंस्टेंटली और वट वी जब यह कंक्लूट रहता है जो सिंगल टर्म रहता तो स्क्वाइर इली आता है आपको कैसा लगा गार अच्छा लगता ता पर लाइक जरू कर दिजी ताकि ऐसे लगातार वीडियो में अपने हों बीच में लेकर आता रहूं अगर एक पर फिर समझना सिंगल आगा थोली स्क्वाइर सिंगल अगर वहां पर डबल अगर आगया तो सिंगल होगा इंगलेस भी बताएंगे तापको समझ में तो आएगा नहीं कि अच्छा लगा सब्सक्राइब और लाइक करू शेर करू थेंक्यू बाए बाए